इंटरेस्ट जो होता है ना, इसको करोड़ों रुपए बना सकती है। और जैसे जैसे आपके बड़े लक्ष्यों को हासिल करने के लिए बड़े कदम बनाने पड़ते हैं, लेकिन जब आप काम भी कम कर रहे हैं तो आपकी अर्निंग भी कम होने वाली है। फ्रेंड्स, उसके साथ करें रिस्क मैनेजमेंट के लिए 5% extra save.
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
Hi friends, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि एक समय अवधि के बाद उन्हें अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, उसके बावजूद भी अनुभव बढ़ने के साथ साथ जो उनका अनुभव बढ़ चुका है उसके आधार पर उनके पास इनकम रेगुलर आती रहे। इसके लिए ज़रूरत है सही तरीके से फाइनेंशियल प्लानिंग करने की और अपने भविष्य को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे बेहतर डिसीजन लेने की, ताकि पूरा जीवन आपको मेहनत ना करनी पड़े। आइए इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। आपने ये बुक पढ़ी होगी, अगर नहीं पढ़ी है तो मेरा रिक्वेस्ट है यूट्यूब पर इस बुक की एक छोटी सी वीडियो ज़रूर देखिएगा, the parable of the pipeline, एक ऐसी किताब जिसने बहुत सारे लोगों के जीवन को बदल कर रख दिया है। ज़्यादातर इस बुक को नेटवर्क मार्केटिंग के लोग पढ़ते हैं, लेकिन जो लोग इस बुक को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं उनको वो सुझाव मिलते हैं जिससे वो अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं, अपने फाइनेंशियल लक्ष्यों को हासिल कर सकते हैं और भविष्य में एक ऐसा बैंक बना सकते हैं जहां से रेगुलर इनकम उनके पास आती रहे, मतलब पैसिव इनकम के रिसोर्सेज क्रिएट कर सकते हैं। तो ये जो बुक है वो दो फ्रेंड्स के ऊपर बनाई गई एक स्टोरी है, that is Pablo and Bruno. Pablo और ब्रूनो दो दोस्त थे और उन दोनों दोस्तों ने मिलकर अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए काम की तलाश करना शुरू कर दिया। और जब ये काम की तलाश कर रहे थे तो उन्होंने एक एडवर्टीजमेंट देखा। उस एडवर्टीजमेंट में ये लिखा हुआ था कि भाई हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी जाकर पानी लेकर आ सकें और यहाँ पर गांव में सभी लोगों को पानी की सप्लाई दे सकें। उसके लिए ज़रूरत क्या था कि अगर वो एक बकेट पानी लेकर आते हैं तो $1 उनको मिलता है, दो बकेट लाएंगे $2, तीन बकेट लाएंगे $3, मतलब जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा लाभ उनको मिलने वाला है। अब पाब्लो और ब्रूनो में दोनों में से जो पाब्लो था वो थोड़ा सा हल्का था शरीर का, मतलब वो ज़्यादा तगड़ी मेहनत नहीं कर सकता था, लेकिन ब्रूनो एक हट्टा कट्टा व्यक्ति था। उन दोनों ने काम करना शुरू कर दिया और जब काम किया ना तो कुछ ही दिन में उनको पता लग गया कि भाई ज़्यादा का पैसा कमाना है तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आज भी बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा ओवर टाइम करना पड़ता है, ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं, लेकिन फ्रेंड्स रियलिटी में ऐसा नहीं है। तो पाब्लो ने एक प्लान बनाया कि भाई क्यों ना यहाँ पहाड़ी पर, ये दो पहाड़ी हैं, यहाँ से पानी लाना है और यहाँ पर गांव में सप्लाई देना है, क्यों ना एक ऐसी पाइपलाइन बनाई जाए कि यहाँ से सीधा पानी इस गांव में आ जाए और पाइपलाइन के ज़रिए लोगों को पानी की सप्लाई दी जाए और पर बकेट के हिसाब से कम पैसे में पानी को सेल किया जाए और रेगुलर इनकम कमाई जाए। ये प्लान जब पाब्लो ने बताया तो ये पूरा का पूरा प्लान उसने ब्रूनो को एक्सप्लेन किया। लेकिन ब्रूनो ने कहा ये क्या बकवास प्लान है, इससे बेहतर क्या है, आज मैं एक बाल्टी लेकर आ रहा हूँ, कल दो बाल्टी लाऊंगा, फिर तीन बाल्टी, फिर चार बाल्टी, क्योंकि मैं एक ताकतवर व्यक्ति हूँ, मैं ऐसा आसानी से कर सकता हूँ। और उसने ऐसा ही करने का प्लान बनाया। लेकिन पाब्लो ने कहा कि नहीं, मैं तो अपनी खुद की पाइपलाइन बिछाऊंगा। और वो डेली मेहनत करता, सुबह उठता, मेहनत करता, पाइपलाइन बनाने का प्लान करता, फिर सुबह उठता, मेहनत करता, पाइपलाइन बनाने का प्लान करता, और धीरे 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 पाइपलाइन पर काम करने लगा। वहीं ब्रूनो, क्योंकि वो ताकतवर था, उसकी स्ट्रेंथ बढ़ती चली गई, उसकी प्रैक्टिस अच्छी हो गई। पहले दिन वो एक बाल्टी लाता था, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, उसने अपनी कैपेसिटी को एनहांस कर लिया। लेकिन एक समय पर आने के बाद ना ब्रूनो को ये लगा, यार ये तो बड़ा बेकार काम है, मैं जिस दिन काम नहीं करता उस दिन मुझे इनकम नहीं होती, जिस दिन मैं ज़्यादा काम करता हूँ उस दिन ज़्यादा इनकम होती है, और जिस दिन कम काम करता हूँ उस दिन कम इनकम होती है। वहीं दूसरी ओर जो पाब्लो था वो लगातार पाइपलाइन पे काम कर रहा था। उसने देखा कि ब्रूनो अपनी ताकत के हिसाब से अपनी अर्निंग को बढ़ाता जा रहा है, और बढ़ाते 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 उसने अपने सारे सपनों को पूरा कर लिया। एक अच्छा घर ले लिया, एक अच्छी गाड़ी ले ली, शाम को वो पार्टी करता है। लेकिन पाब्लो बेचारा बहुत मेहनत करता था और उसके बाद भी अभी उसको इनकम आना शुरू नहीं हुई, वो धीरे धीरे गरीब होता चला गया। लेकिन एक दिन पाब्लो ने पूरा का पूरा प्लान बनाकर यहाँ से यहाँ तक की पूरी पाइपलाइन बिछा दी, और जब पाइपलाइन बिछकर तैयार हुई तब उसके बाद उसने पाइपलाइन से पैसा कमाना शुरू कर दिया। 1 बकेट, 2 बकेट, 3 बकेट, वो 100 बकेट पर डे पूरे गांव में सेल करने लगा। तो इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, जो लोग अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग को ठीक से करते हैं, जो लोग अपने सपनों को पूरा करने के लिए different different source of earning बना लेते हैं, उन्हीं के पास पाब्लो की तरह एक ऐसी पाइपलाइन बन जाती है जिससे वो अपने सारे सपनों को पूरा कर सकते हैं। और एक समय के बाद ऐसा समय आता है जब उनको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, उसके बावजूद भी उनके पास बेशुमार पैसा आने लग जाता है। और वहीं ब्रूनो का क्या हुआ, क्योंकि उसकी ताकत धीरे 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 समय के हिसाब से कम होती चली गई, उसकी अर्निंग कम होती चली गई और बाद में वो दोबारा गरीब हो गया। ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। जब आप युवा होते हैं, जब आप यंग होते हैं, तो आपके अंदर एनर्जी ज़्यादा होती है, ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं, ज़्यादा काम कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सही तरीके से प्लानिंग नहीं करेंगे तो आपका पैसा लीक हो जाएगा, और मनी एक बार लीक हो जाती है ना तो कभी भी उसको रिफिल नहीं किया जा सकता। इसीलिए ज़रूरत है सही तरीके से प्लानिंग करने की। नंबर 1, हार्ड वर्क। सबसे पहली बात, हार्ड वर्क से ना कभी भी पीछे ना हटे। अब आप कहेंगे कि पाब्लो भी हार्ड वर्क करता था और ब्रूनो भी हार्ड वर्क करता था। दोस्तों, पाब्लो के हार्ड वर्क और ब्रूनो के हार्ड वर्क में बहुत बड़ा डिफरेंस है। पाब्लो जो हार्ड वर्क करता था वो अपनी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी के हिसाब से पाइपलाइन डेवलपमेंट पर काम करता था, लेकिन ब्रूनो हार्ड वर्क करता था प्रेजेंट के लिए, वर्तमान के लिए। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, hard work in right direction is the key of success. आपको सही दिशा में हार्ड वर्क करना है, नहीं तो आपका हार्ड वर्क एक समय पर धीरे धीरे व्यर्थ होना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात, अर्न मनी। अपनी मनी अर्निंग पर ज़्यादा फोकस करें, और फोकस करने का मतलब है ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ को सर्च करें जहां आप ज़्यादा बेहतर पैसा कमा सकते हैं।
मनी अर्न करना एक बात है, लेकिन अगर अपनी मनी को सही तरीके से आप सेव नहीं करेंगे तो वो मनी धीरे धीरे लीकेज के रूप में आपके पास से निकल जाएगी। कहते हैं ना, बहुत सारे लोग कहते हैं यार मैं 50,000 रुपये महीने कमाता था तो मेरा खर्चा 50,000 के हिसाब से था और मेरी सेविंग ज़ीरो थी। अब मैं 70,000 रुपये कमाता हूँ, अब भी क्या है मेरे खर्चे बढ़ गए, मैंने और गाड़ी खरीद ली, मैंने EMIs पे बहुत सारी चीज़ें ले ली, अब तो मेरे पास माइनस तो छोड़ो, कई बार मुझे कर्जा भी लेना पड़ जाता है, EMI भी एक तरह का कर्जा ही होता है। तो ध्यान रखिएगा, मनी अर्न करने के साथ साथ अगर आप अपनी सेविंग को इंक्रीज नहीं करते हैं तो अनुपातिक रूप में आप घट जाएंगे। ज़रूरत है सेविंग करने की, और सेविंग करना एक बात है, लेकिन सेविंग को अगर आप सही तरीके से इन्वेस्ट करेंगे तो उससे मिलने वाला रिटर्न भी आपके लिए काम करेगा। इसका मतलब ठीक उस तरह से कि पाइपलाइन बनने के बाद अगर वो पाइपलाइन पानी नहीं देगी तो आप कभी भी पैसा नहीं कमा पाएंगे। इसी तरह से आपकी मनी जब तक आपके लिए काम नहीं करेगी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये समझना है कि अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग हम कैसे करें। तो मेक your financial plan. अब फाइनेंशियल प्लान में क्या करना है, आपकी जो भी आज की अर्निंग है उस अर्निंग का 60-70% आपका एक्सपेंडिचर हो जाता है। ये किन चीज़ों पर? डेली नीड पर। आपकी रेगुलर नीड क्या है, आपका खाना पीना, कपड़ा, रहना सोना, आना जाना, जो भी खर्चा होता है वो सारे खर्चे में 70% खर्च हो जाता है। 10% आप ज़रूर इन्वेस्ट करें अपनी इनकम का 10%। ये मान के चलें कि अगर आपकी सैलरी 10,000 रुपये है तो तुरंत उसमें से 1,000 रुपये सेविंग में निकाल दीजिए। फाइन, 7,000 रुपये आपका रूटीन खर्चे के लिए है, 1,000 निकाल दीजिए। 10% आप ज़रूर सेव कीजिए। मैंने कहा 10% आपने इन्वेस्ट किया, 10% आपने सेव करना है, और 5% मतलब उसमें से 500 रुपी आप इन्वेस्ट करें कहाँ पर? अपनी ग्रोथ पर। अब ग्रोथ का मतलब क्या है कि कहाँ कहाँ से आपको अच्छे से पैसा आ सकता है, उससे रिलेटेड आप लर्निंग करें। जैसे वर्कशॉप्स हैं, सेमिनार हैं, अपने आप को अपग्रेड करने के लिए बुक्स हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जुड़कर बिजनेस लर्निंग करना है। तो ये वो तरीके हैं जहाँ से आप अपनी ग्रोथ के लिए और लर्निंग के लिए काम करते हैं। और अपनी इनकम का 5% अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपकी इन्वेस्टमेंट एक तरह से फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी के लिए होती है। और यही 5% की इन्वेस्टमेंट आपकी इस अर्निंग को बढ़ाकर किसी भी लेवल तक ले जा सकती है। उसके साथ क्या करें, उसके साथ करें रिस्क मैनेजमेंट के लिए 5% एक्स्ट्रा सेव। अब ये रिस्क मैनेजमेंट क्या है, बहुत सारी ऐसी आकस्मिक ज़रूरतें होती हैं जो कभी कभी अचानक हमारे ऊपर आ जाती हैं। जैसे फैमिली में कोई बीमार पड़ गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, किसी तरह की मिस हैपनिंग पे आपको पैसा खर्च करना पड़ गया। ये मैनेजमेंट आप ज़रूर करें, मतलब 500 रुपये पर मंथ इसमें ज़रूर निकालें। अगर आप इस पूरे फ्लो चार्ट में देखेंगे ना, तो मैंने यहाँ पर 70% आपको बोला है आपके रूटीन खर्चे पूरे करने के बाद 10% आपको सेव करना है, 5% आपको ग्रोथ लर्निंग पर इन्वेस्ट करना है, 5% आपको रिस्क मैनेजमेंट के लिए बचा के रखने हैं और 10% आपको इन्वेस्ट करना है जहां से आपको एक अच्छा रिटर्न आना शुरू हो जाए। और जैसे जैसे आपकी सेविंग बढ़ जाए, इस सेविंग को री इन्वेस्ट कर दो।
ग्रोथ से जितनी इनकम बढ़ जाए, मान लीजिए आपकी इनकम आज 10,000 रुपये है, आप 15,000 हो गई, तो ग्रोथ से आने वाली इनकम भी इसी अनुपात में आप शेयर कर दो। जब आप इस फ्लो चार्ट का इस्तेमाल अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग में करेंगे ना, तो आप एक बेहतर फाइनेंशियल प्लानिंग कर पाएंगे और ये बेहतर फाइनेंशियल प्लानिंग ही आपके भविष्य को बेहतर बनाएगी। क्यों? क्योंकि एक समय ऐसा आएगा जब आपकी ऊर्जा कम होगी, अनुभव ज़्यादा होगा, लेकिन अनुभव बढ़ने के साथ साथ अनुपातिक इनकम नहीं बढ़ी। मतलब आपके ऊपर इस बात का प्रभाव होना शुरू हो जाएगा कि अब आप काम भी कम कर रहे हैं तो आपकी अर्निंग भी कम होने वाली है। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है और जो लोग इस फ्लो चार्ट का इस्तेमाल अपनी लाइफ में करते हैं वो अपार सफलता हासिल करते हैं। फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि जीवन में बहुत सारी चीज़ें हासिल करना बहुत कठिन होता है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं है। अगर आप निरंतर प्रयास करते हैं, कहते हैं ना कि जो आप इन्वेस्ट करते हैं वो इन्वेस्टमेंट बहुत छोटा अमाउंट है, लेकिन आपको पता है 1000 रुपये को भी रेगुलर आप इन्वेस्ट करते रहें तो पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट जो होता है ना, इसको करोड़ों रुपए बना सकती है। और जैसे जैसे आपकी ग्रोथ होगी, ग्रोथ को फिर आप अपनी इनकम बढ़ाएंगे, उसी रेशो में इन्वेस्टमेंट भी बढ़ता चला जाएगा। वो कहते हैं ना कि कई बार ये देखा गया है कि बहुत बड़े लक्ष्यों को हासिल करना बहुत कठिन महसूस होता है। क्यों? क्योंकि बड़े लक्ष्यों को हासिल करने के लिए बड़े कदम बनाने पड़ते हैं। लेकिन जब आप छोटे छोटे कदम बढ़ाते हैं तो आपको लगता है कि मेरा लक्ष्य बहुत दूर है, लेकिन कई बार जब आप पीछे मुड़कर देखते हैं तो वो छोटे छोटे कदम आपको कई मील का फासला पार करते हुए दिखाई देते हैं। इसीलिए निरंतर प्रयास करते रहें। जब लोग ऐसा कहें ना कि ये करना असंभव है, when people say you can't, prove them wrong, उनको गलत साबित कर दें। जब आप अपनी फिटनेस पर काम करते हैं ना तो बहुत कम प्रभाव आपको पहले दिन में दिखता है, लेकिन जब आप लगातार करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो एक समय ऐसा आता है जब आप अपने आप को पूर्ण रूप से ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। इसको पावर ऑफ कंपाउंडिंग भी कहते हैं। यही बात फाइनेंशियल प्लानिंग पर लागू होती है, यही बात रिलेशनशिप पर लागू होती है, यही बात सोशल नेटवर्क पर लागू होती है, यही बात फ्रेंड्स नेटवर्क पर लागू होती है कि कैसे आप अपना नेटवर्क डेवलप करते हैं और कैसे लोगों के साथ मिलकर अपने लक्ष्यों को हासिल करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया और आपके सामने मैं भी हूँ। मैंने 46 इंचेस वेस्ट साइज़ को रिड्यूस करके 28 इंचेस की वेस्ट साइज़ को अचीव किया। ये क्या है, एक दिन में संभव नहीं है, लेकिन जब लगातार ऐसा करते रहते हैं तो आपको रिजल्ट ज़रूर मिलते हैं। इसीलिए इस पूरे इंडिया में मैं फैट टू फिट ट्रांसफॉर्म्ड पहला मोटिवेशनल स्पीकर बना जिसने एक बहुत फैट बॉडी से सिक्स पैक एब्स को अचीव किया। अभी तक शायद कोई मोटिवेशनल स्पीकर ऐसा है नहीं जिसने सिक्स पैक्स अचीव किया हो। फ्रेंड्स, ये संभव है केवल और केवल निरंतर प्रयास करने से, और छोटे छोटे प्रयास आपको बड़ी सफलता दिलाते हैं। इसके अलावा आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।